जय माता दी मित्रों। मित्रों Maa Kalka Astrology चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को देख सकें। स्टार्ट करते हैं। मित्रों, ये एक उनतीस वर्षीय जातिका की कुंडली है जिनकी डेट ऑफ बर्थ सत्ताईस अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे है। बर्थ का टाइम पाँच बजकर दस मिनट ए एम और बर्थ प्लेस लखनऊ यूपी का है। आइए इनकी कुंडली का विश्लेषण करते हैं। देखिए, इनके लगन कुंडली में यहाँ पर लिखा है चार नंबर। चार नंबर का मतलब जो होता है कर्क राशि होती है, अर्थात ये जो जातिका है वो कर्क लगन की है और इसलिए ये चंद्रमा से प्रभावित होगी। अब देखिए, चंद्रमा जो है गतिशील ग्रह है, चौवन घंटे में अपनी राशि जो है बदल लेता है, अर्थात ग्रहों में सबसे अधिक जो जल्दी राशि परिवर्तन जो होता है वो चंद्रमा का ही होता है। और जो चंद्रमा होता है वो व्यक्ति का मन होता है, तो इस कारण कुछ इस प्रकार भी इस लगन के जो व्यक्ति होते हैं वो कहीं ना कहीं भावुक प्रवृत्ति के इमोशनल नेचर वाले जो है होते हैं। और साथ साथ आप एक बात और समझ सकते हैं, अगर हम कर्क लगन की बात करते हैं तो जो चंद्रमा होगा, अब क्या होगा, चंद्रमा जो राशि परिवर्तन चौवन घंटे में करता है तो ये एक महीने के अंदर जो है चौवन घंटे का टाइम इनके जीवन में ऐसा आता है जहां पर ये कहीं ना कहीं अकेला फील करते हैं, क्योंकि ये चौवन, क्योंकि चंद्रमा जो है ट्वेल्थ हाउस से जो है पास होता है। तो व्यक्ति महीने में ही इनकी जीवन में कहीं ना कहीं मूड स्विंग जैसी प्रॉब्लम जो है, मन का मन, मन, मन परिवर्तन जो है बहुत अधिक देखने को मिलता है। जो है मन के कारण जो है संबंधित समस्या व्यक्ति के जीवन में ज़्यादा देखने को मिलती है। और मैंने आपको बताया लग्नेश जो है ट्वेल्थ हाउस में जब जाता है तो व्यक्ति महीने में ही चौवन घंटे का समय ऐसा भी आता है जब व्यक्ति काफ़ी अकेलापन महसूस करता है, और ये मैक्सिमम हर मंथ ऐसा व्यक्ति जो है महसूस करता है। अब हम बात करते हैं, देखें इनकी कुंडली में जन्म नक्षत्र के बारे में। देखिए, जन्म नक्षत्र व्यक्ति के जीवन में कितना अधिक प्रभाव डालता है ये चंद्र नक्षत्र से हम देखते हैं। और आपके जन्म के समय चंद्रमा जैसे जिस नक्षत्र में गोचर कर रहे होते हैं वो आपका जो है चंद्र नक्षत्र होता है, जिसको हम जन्म नक्षत्र कहते हैं। इसका प्रभाव इसलिए भी अधिक होता है क्योंकि इसकी महादशा में ही जो है आपका जन्म होता है। अब देखिए, चंद्रमा की अगर हम बात करें इस कुंडली में चंद्रमा जो है मकर राशि में जो है थे और मकर राशि के भी उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के चतुर्थ चरण में जो है गोचर कर रहे थे इनके जन्म के समय में। अब उत्तराषाढ़ा नक्षत्र की बात करते हैं तो उत्तराषाढ़ा नक्षत्र जो होता है वो सूर्य का नक्षत्र है, अर्थात इस नक्षत्र के जो स्वामी हैं वो सूर्य देव है। तो कहीं ना कहीं व्यक्ति के जीवन में इन सब बातों का, सूर्य से संबंधित जो बातें हैं वो व्यक्ति के जो है जीवन में आ जाएगी। जैसे कि सूर्य अगर बात करें तो सूर्य जो है आत्मा के कारक, आत्मविश्वास के कारक होते हैं, सरकारी क्षेत्र के कारक होते हैं सूर्य के। तो अब आत्मविश्वास ऐसे व्यक्ति के अंदर अच्छा पाया जाएगा। साथ साथ ये जो है सरकारी क्षेत्र के भी कारक होते हैं, लीडरशिप क्वालिटी व्यक्ति के अंदर ज़्यादा पाई जाएगी, साहसी प्रवृत्ति का होगा व्यक्ति, ऊर्जावान होगा, ऐसा आप कह सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम बात करते हैं उत्तराषाढ़ा। उत्तराषाढ़ा का मतलब होता है विजय के पश्चात का भाग।
तो विजय के पश्चात एक तरीके से क्या होता है, जब आप जीत जाते हैं तो उसके बाद क्या होता है, उसके बाद व्यक्ति जो है एक तरीके से जो है पार्टी करता है, हर्ष उल्लास इस तरीके का व्यक्ति के जीवन में होता है। तो ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं देखा जा सकता है खुश मिजाज प्रवृत्ति का भी होता है और व्यक्ति जो है सूर्य के कारण पराक्रमी भी होगा। और साथ साथ देखिए शनि की मकर राशि में जो ये चंद्रमा की जो राशि है वो क्या है, मकर राशि, जो कि शनिदेव की राशि होती है, राशि जो स्वामी होंगे वो शनिदेव बनते हैं। तो व्यक्ति मेहनती भी होगा और साथ साथ अपने लक्ष्य को मेहनत से साधने वाला होगा, शॉर्टकट तरीका नहीं अपनाएगा, मेहनत से लक्ष्य को साधने वाला होगा। अब हम बात करते हैं कुंडली में लगन पर पड़ने वाले ग्रहों की दृष्टि, क्योंकि व्यक्ति के जीवन में जो लगन होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। लगन व्यक्तित्व होता है व्यक्ति के जीवन का, और जो आपका चंद्र होता है वो मन होता है, सूर्य आपकी आत्मा होती है। और लगन संपूर्ण व्यक्तित्व की बात करें जिसमें आपका जो है शरीर के हाव, मतलब सब चीज़ों की बात करें, आपका विचारधारा, सोच, ये सब बातें जो है, शरीर कैसा दिखता है, क्या होगा या विचारधारा होगी, वो सब बातें हम जो है लगन से ही देखते हैं। आप देखिए लगन पर पड़ रही है अगर बात करें तो देखिए चंद्रमा की भी दृष्टि पड़ रही है, शनिदेव की भी दृष्टि पड़ रही है। अब हम बात करते हैं देखिए शनिदेव की दृष्टि, शनिदेव की दृष्टि व्यक्ति के जीवन में क्या करती है, शनिदेव जो है व्यक्ति को के, व्यक्ति के कार्य में विलंब ला देते हैं, व्यक्ति के कार्य जो है विलंबित कर देते हैं। और होता क्या है, शनिदेव क्या करते हैं, जब तक व्यक्ति को जो है पूर्ण रूप से उस वस्तु के, उस चीज के जो वो चाहता है उसके योग्य ना बना दे, तब तक व्यक्ति को जो है नहीं दिलाते हैं। और जैसे ही व्यक्ति उस वस्तु के, उस जो भी उसका जो है लक्ष्य है उसके योग्य बन जाता है, वो वस्तु, वो इच्छा उसकी पूर्ण हो जाती है। और यहाँ पर देखिए पढ़ने वाली चंद्र की भी अगर दृष्टि की बात करें व्यक्ति के लगन पर, व्यक्ति के लगन पर चंद्र की दृष्टि का पड़ना, क्योंकि चंद्र का मतलब होता है परिवर्तनशील, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं डिसीजन लेने में जो है इस तरीके से एक, एक परिवर्तन जो है या व्यक्ति का मन जो है वो बदलता रहता है, कहीं ना कहीं परिवर्तन। वैसे भी कर्क लगन है तो मन का भटकाव और परिवर्तन जो है होना निश्चित है, कहीं ना कहीं विचारधारा में भी व्यक्ति का जो है परिवर्तन आ जाता है। कोई डिसीजन लिया तो हो सकता है, हो सकता है कि अभी पहले कुछ और सोचा हो, उसके बाद थोड़ा परिवर्तन जो है यहाँ पर जो है दिखाई देता है इनके जीवन में। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर एक बात और हम बताते हैं, लग्नेश की अगर हम बात करें, क्योंकि कुंडली में लग्नेश बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। लग्नेश जिस भाव में बैठते हैं उस भाव की वृद्धि करने का कार्य करते हैं। अब देखिए हम देखते हैं लग्नेश क्या बना, कर्क लगन है तो चंद्रमा इस लगन का स्वामी लग्नेश बनते हैं। अब लग्नेश आप चंद्र अगर आप देखते हो तो सप्तम भाव में दिख रही हैं। वैसे तो आपको लगन कुंडली में सप्तम भाव में दिख रहे हैं, लेकिन अगर हम भाव चलित की बात करते हैं, क्योंकि ये जो है ये यहाँ से जो है ये बदल जाते हैं, तो चंद्रमा जो है आपकी इनकी कुंडली में जो है षष्ठम भाव में आ जाते हैं, शनिदेव भी षष्ठम भाव में आ जाते हैं। तो उसके कारण होता क्या है कि चंद्रमा जब षष्ठम भाव में आते हैं तो षष्ठम भाव को रोग, रिपु, ऋण इन सबसे संबंधित भाव कहते हैं। अब यहाँ कहीं ना कहीं व्यक्ति जब षष्ठम भाव में आता है तो व्यक्ति के जीवन में जो है इन सब बातों की वृद्धि का होना स्वाभाविक सी बात हो जाती है व्यक्ति को जीवन में। और वैसे भी यहाँ पर इनकी कुंडली में अगर बात करें तो कहीं ना कहीं छोटी छोटी जो है अगर बीमारी की बात करें, छोटे छोटे रोग जो है इस तरीके की चीजें व्यक्ति के जीवन में आती रहती है। झगड़ा हो सकता है व्यक्ति के जीवन में जो है, रोग रिपु ऋण बताए ना, और साथ साथ झगड़ा हो जाता है, क्योंकि ये भाव इन सबसे सब बातों से संबंधित भाव होता है, तो इन सब की ये वृद्धि कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कुंडली में जो है लग्नेश की अगर हमने बात करी और चंद्रमा की अगर हम बात करें, ठीक है, चंद्रमा पर ग्रहों की अगर दृष्टि की अगर हम बात करें तो ग्रह की दृष्टि तो नहीं पड़ रही है, परंतु इस कुंडली में जो है चंद्रमा के साथ शनिदेव बैठे हैं। देखिए शनिदेव जो होते हैं उनकी जो गति है वो बहुत धीमी है, लेकिन जो चंद्रमा की गति बहुत तेज है। अब एक ग्रह जो आपका मन है एक तरीके से मन को रिप्रेजेंट कर रहा है, दर्शा रहा है, और उसको शनिदेव धीमे ग्रह मतलब जो है शनिदेव जैसे ग्रह अगर उसको पकड़ लेते हैं तो होता क्या, व्यक्ति के मन में कहीं ना कहीं उदासीनता आ जाती है, व्यक्ति का मन निराश हो जाता है, हताश, चिंता, इस तरीके की बातें आ जाती हैं। ये जो शनि चंद्र का जो विष दोष होता है व्यक्ति को मानसिक कष्ट देने वाला होता है, और ये अक्सर जो है व्यक्ति को जीवन काल में जो है काफी हद तक जो है लंबे मतलब लंबे पीरियड तक ही कहा जाएगा, क्योंकि बर्थ चार्ट का है। बर्थ चार्ट में जब कोई ग्रह इस तरीके के योग बन जाते हैं, युति बन जाती है, तो ये विष दोष जो है मानसिक कष्ट देने वाला होगा व्यक्ति के जीवन काल में। आप देखिए यहाँ पर जो है इनका जो है मेन जो क्वेश्चन था वो इनकी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड था इनका क्वेश्चन, और इनके विवाह से संबंधित था कि विवाह कब होगा। देखिए हम बात करते हैं यहाँ पर अगर हम बात करें धन भाव के स्वामी की, और इनकी कुंडली में एक बात और देखिए, इनकी कुंडली में अगर आप धन भाव को देखते हैं तो धन भाव में चार ग्रह बैठे हैं, सूर्य, बुध, गुरु और शुक्र। तो कहीं ना कहीं आप देखते हैं कि जिस भाव में ग्रह ज्यादा बैठे हुए मिलते हैं तो उस व्यक्ति का जो है संपूर्ण अगर जीवन की बात करें, मतलब लाइफ में अगर जो मेन कंसर्न रहता है वो उस भाव से संबंधित ज्यादा रहता है। अब ये भाव किस बात को रिप्रेजेंट करता है? ये भाव रिप्रेजेंट करता है आपके जो है धन को, ये आपकी वाणी को भी रिप्रेजेंट करता है, बताता है, और साथ साथ जो है ये भाव कुटुंब को भी बताता है और आपके भोजन से संबंधित बातों को भी दर्शाता है। अब आप भोजन से संबंधित अगर हम बात की बात करते हैं तो देखिए शुक्र भी यहाँ पर बैठे हुए हैं, तो आप यहाँ पर कह सकते हैं व्यक्ति को जो है कहीं ना कहीं जो एक अच्छा भोजन जो है रात्रिक भोजन खाने की जो है प्रवृत्ति हो सकती है, ये सब अच्छा लगता होगा, फास्ट फूड वगैरह जो है ये सब अच्छा लग सकता है, ऐसा हम कह सकते हैं। अब देखिए <coughs> यहाँ पर देखिए बुध भी वाणी के कारक बुध होते हैं और वो भी वाणी भाव में बैठते हैं और सूर्य के साथ बैठे हैं, तो व्यक्ति के जीवन में जो है कहीं ना कहीं व्यक्ति जो है अच्छा वक्ता हो सकता है, अच्छा बोलने वाला हो सकता है, अपनी बातों को जो है अच्छी तरह से रिप्रेजेंट कर सकता है। अब देखिए बात करते हैं सूर्य के कारण जो है ग्रह अस्त हो जाते हैं। अब इस कुंडली में सूर्य के कारण जो ग्रह अस्त हुए हैं वो गुरु, शुक्र और बुध को हम अस्त होने का दोष नहीं मानते, बुध को हम मानते हैं कि सूर्य के साथ बैठकर वो उसके प्रभाव को जो है बढ़ा देते हैं। अब देखिए गुरु के साथ जो है शुक्र, गुरु और शुक्र जो है इस कुंडली में जो है अस्त हुए हैं। और जो है आप देखिए गुरु और शुक्र कहाँ कहाँ के स्वामी है इस कुंडली में। देखिए गुरु की अगर हम बात करें, गुरु इनके भाग्य के स्वामी है और इनके जो है षष्ठम भाव के स्वामी है। तो कहीं ना कहीं व्यक्ति के भाग्य का अस्त होना ये अच्छा नहीं माना जाता। ये क्या होता है, व्यक्ति के जीवन में संघर्ष को दिखा देता है। ऐसा नहीं कि ऐसे व्यक्ति के जीवन में कुछ सफलता नहीं मिली, सफलता इनके जीवन में है, लेकिन क्या है, कहीं ना कहीं व्यक्ति के जीवन में जो है संघर्ष को बता देता है कि व्यक्ति का जीवन संघर्ष में आ जाता है। साथ साथ लग्नेश का भी जो है यहाँ पे लग्नेश जो है शनि के साथ बैठ गए और शनिदेव इस कुंडली में जो है आप देखिए शनिदेव जो है अष्टम भाव के स्वामी है और आठवें से बारहवां, क्योंकि वो आयु का होता है उसको भी हम क्या मानते हैं, उसको भी हम मारक भाव मानते हैं। तो दो मारक भाव के स्वामी बनकर शनिदेव जो है वैसे तो अपने ही घर में बैठे हैं, इस कुंडली लगन कुंडली के हिसाब से अगर हम देखा जाए तो ये अपने ही घर में बैठे हैं, परंतु दो बार दो मारक भाव के स्वामी हैं और उसके बाद भी शनिदेव जो है वक्री हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं इसका प्रभाव जो है वो व्यक्ति के जीवन में नेगेटिव आ सकता है। और साथ साथ अगर भाव चलित की बात करते हैं तो शनिदेव जो है भाव चलित में शनिदेव जो जा रहे हैं, आपको बताया था शनि और चंद्र जो जा रहे हैं वो षष्ठम भाव में जा रहे हैं। तो विवाह से संबंधित बात करें, क्योंकि दाम्पत्य भाव का स्वामी जो है वो कहाँ जा रहा है, षष्ठम भाव में जा रहा है। षष्ठम भाव रोग, रिपु, ऋण, झगड़े, इन सबसे संबंधित भाव होता है। तो व्यक्ति जो जातिका है उनको जो है विवाह से संबंधित परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इसको हम पढ़ सकता नहीं कहेंगे, जो है कंफर्म बिल्कुल नहीं कहेंगे, क्योंकि अगर आप, क्योंकि विवाह की अगर हम बात करें, विवाह जो है अच्छा विवाह हो सकता है, तो उसका होता क्या है कि अगर व्यक्ति अपने जो कुंडली का मिलान जो है अच्छी तरीके से करे, श्रेष्ठ तरीके से अगर उसकी कुंडली का मिलान हो जाए तो व्यक्ति का जो वैवाहिक जीवन होता है वो सुख में हो सकता है। ऐसा कोई इसमें बात नहीं है कि व्यक्ति का वैवाहिक जीवन खराब होगा। तो अगर यहाँ पे संभावना बनती है, क्योंकि यहाँ पर जो है दाम्पत्य भाव का स्वामी जो है वो कहाँ पे जा रहा है, भाव चलित में जो है वो जा रहे हैं आपके षष्ठम भाव में, तो यहाँ पर संभावना बनती है कि व्यक्ति के जीवन में इन सब बातों से संबंधित जो है हो सकता है कि झगड़े से संबंधित ये सब बातें बनती है वैवाहिक जीवन में समस्या की। परंतु अगर जो जाति का जो है कुंडली मिलान अच्छी तरह से हो जाए जातिका का जो है, तो उनकी ये सब बातों में जो है जो है न्यूनता आ जाएगी। ये सब बातें जो है सिर्फ एक जो है एक तरीके से नॉर्मल जो झगड़ा वगैरह रह, रह जाता है उस समय संबंधित जो है बातें रह जाएगी, इतना हो जाएगा। अब देखिए कुंडली में हमने गुरु की तो बात कर ली है कि भाग्य भाव के स्वामी हैं, आपके षष्ठम भाव के स्वामी हैं, और शुक्र की अगर हम बात करें तो शुक्र इस कुंडली में लाभ भाव के स्वामी हैं और आपके जो है चतुर्थ भाव के स्वामी हैं। दोनों भाव के स्वामी हैं, अच्छे भाव के स्वामी एक तरीके से जो है देखिए समग्रह कहेंगे इस कुंडली के लिए जो है, क्योंकि इन दोनों भाव के स्वामी हैं और ये भाव के स्वामी बैठकर धन भाव में बैठते हैं। देखिए लाभेश का लाभ भाव के स्वामी का धन भाव में बैठना, धन भाव के स्वामी का धन भाव में बैठना, अगर भाव चलित की भी बात करें तो ये सारे ग्रह जो है लगन में ही आ रहे हैं, तो भी जो है लगन से संबंध बनना इन सब ग्रहों का, कि धनेश का लगन से संबंध बनना, लाभेश का धन से संबंध बनना, सुखेश का धन से संबंध बनना, ये श्रेष्ठ माना जाता है। ये एक तरीके से व्यक्ति के जीवन में अगर थोड़ा संघर्ष दिख रहा है, लेकिन क्या व्यक्ति के जीवन में जो है मेहनत करके जो है व्यक्ति को जो है सफलता मिलकर व्यक्ति जो है अच्छा धन जो है अर्जित कर सकता है, ऐसा व्यक्ति के जीवन में दिखाई देता है। अब देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो सूर्य के कारण जो है जो है ग्रह अस्त हुए, जिसमें बुध जो है वक्री हो गए। बुध मतलब बुध को तो हम दोष मानते नहीं है, बुध जैसे वक्री हो गए और शुक्र भी वक्री हो गए, तो कुछ ग्रह जो अस्त हो जाते हैं और अस्त उनके, क्योंकि आप जानते हैं वक्री ग्रहों का प्रभाव जो होता है वो क्या होता है, बढ़ जाता है, दो गुना ऐसा मानते हैं जो है हम, तो मतलब ग्रह का प्रभाव बढ़ जाता है। लेकिन अब देखिए जो है शुक्र का, शुक्र की अगर हम बात करें तो शुक्र जो है अगर उसमें वह वक्री हो जाता है तो प्रभाव तो अच्छा दे देगा जो है, ऐसा नहीं है। तो इसका मतलब यहाँ पे जो अगर थोड़ा नेगेटिव की अगर हम बात करें तो गुरु वक्री भी नहीं हुए हैं और गुरु कुंडली में जो है आपके भाग्य के स्वामी होकर अस्त हो गए हैं। तो यहाँ पर जो जातिकों को जो है गुरु और शुक्र इन ग्रहों से संबंधित जो है उपाय अवश्य करने चाहिए, उनके प्रभाव को बढ़ाना चाहिए ताकि वह अपने भाग्य से संबंधित जो है प्रभाव उसको अच्छे पॉजिटिव परिणाम को ले सके और यहाँ पे अगर लाभ की बात करें और आपके सुख की बात करें उनको ग्रहण कर सके। ये दोनों ग्रह जो है अस्त हो गए। शुक्र का अस्त होना इसलिए भी अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि शुक्र जो होते हैं वो तो सब इन सब चीजों जो भोग विलास ऐश्वर्य जो है सुख के स्वामी हैं वो तो शुक्र ही होते हैं जो आपको भौतिक सुख प्रदान कर सकते हैं। अगर वही अस्त हो जाएंगे तो व्यक्ति के जीवन से लग्जरी चली जाती है, ऐसा हो जाता है। परंतु यहाँ शुक्र वक्री है तो आप कह सकते हो कि उसके अंदर पावर तो एक बल तो आ गया है, लेकिन अगर जो है उससे संबंधित और उपाय अगर आप करते हो तो कहीं ना कहीं वो ग्रह अस्त है तो उसको उससे प्रभाव जो है ज्यादा मिल जाएगा। और वैसे भी अस्त भी किस तरीके से है, देखिए पांच डिग्री अड़तीस मिनट पे तो सूर्य है और पांच डिग्री चौबीस मिनट पे ही काफी बहुत नजदीक है जो है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं व्यक्ति के जीवन में जो है ये इन सबसे संबंधित परेशानी आ सकती है, इससे संबंधित उपाय करने चाहिए जो है शुक्र से संबंधित और गुरु से संबंधित। उसके बाद हम देखें बुध की भी अगर हम बात करें, बुध व्यय भाव के स्वामी है और साथ साथ पराक्रम भाव के स्वामी का संबंध ये धन से संबंध बन रहा है, या फिर अगर ये भाव चलित की भी बात करें तो इनका संबंध लगन से भी बनता है। तो होगा क्या व्यक्ति के जीवन में, देखिए होगा क्या व्यक्ति के जीवन में, ये जो बुध व्यय भाव के स्वामी तो व्यक्ति के जीवन में व्यय जो होगा वो थोड़ा अधिक हो जाता है, उसकी अर्निंग से ज्यादा जो है ज्यादा खर्च हो जाता है व्यक्ति के जीवन में, उसका व्यक्ति जो है खर्चीला प्रवृत्ति का बन जाता है। तो यहाँ पे थोड़ी समस्या इस तरीके से आएगी। और अगर हम बात करते हैं, देखिए शनिदेव की दृष्टि की बात करें तो सातवीं दृष्टि यहाँ पे पड़ी और तीसरी दृष्टि की भी बात करें तो वो भाग्य भाव पे पड़ रही है। शनिदेव की सम दृष्टि है तो भाग्य की वृद्धि कर सकते हैं जो है। और जो है दसवीं दृष्टि की अगर हम बात करें तो वो उच्च दृष्टि है जो कि क्षेत्र के कारक होकर जो है चतुर्थ भाव जो है इस पर डाल रहे हैं, भूमि भवन वाहन के वाहन वाले भाव पर डाल रहे हैं, तो व्यक्ति के जीवन में भूमि भवन वाहन का लाभ अवश्य ही मिलेगा। ये बात मतलब जो है क्योंकि मैंने पाम से भी आपके चेक कर ली है, हस्त रेखा के माध्यम से भी चेक करी है, तो भूमि भवन वाहन का श्रेष्ठ लाभ मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। बस थोड़ा सा जो है ये जो बात कही है गुरु और शुक्र से संबंधित उपाय अवश्य करने चाहिए, जिससे क्या होगा जो मतलब कमी है वो कमी जो है उसकी भरपाई होकर जो है व्यक्ति को आसानी से जो संघर्ष है उससे थोड़ा सा बाहर निकलकर आसानी से व्यक्ति जो है लाभ ले सकता है। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके की बातें हैं। और अगर हम बात करते हैं व्यक्ति के जीवन में मंगल से बात करें तो मंगल इस कुंडली में कर्म भाव के स्वामी हैं और साथ साथ ज्ञान भाव के स्वामी हैं। उनका संबंध जो है अगर भाव चलित की बात करते हैं तो धन भाव से बन रहा है, क्योंकि भाव चलित में मंगल जो है धन भाव में चले जाते हैं। तो व्यक्ति अपने ज्ञान से जो है या फिर कर्म से, कर्म के क्षेत्र में भी मेहनत करके जो है कि मेहनत करके जो है व्यक्ति धन अर्जित अवश्य करेगा और ज्ञान के माध्यम से उसको विशेष श्रेष्ठ सफलता जो है हासिल होने वाली है। अब देखिए राहु जब यहाँ पर बैठ जाते हैं आपकी कुंडली में षष्ठम भाव में, और यहाँ पर बैठकर राहु क्या करते हैं, पंचम दृष्टि से अपनी एक दो तीन चार पांच, पांचवी दृष्टि कहां पड़ती है, कर्म भाव पर पड़ती है। तो व्यक्ति के जीवन में कहीं ना कहीं जो है कर्म भाव में थोड़ा सा जो है अप्स एंड डाउन्स जो है थोड़ा समस्या उत्पन्न कर देते हैं। और वैसे भी यहाँ पर बैठे राहु जो है कर्म स्थान में बताया बाधा उत्पन्न करते हैं, जॉब में पॉलिटिक्स वगैरह इस तरीके की स्थिति व्यक्ति के जीवन में आ जाती है। बाधा मतलब एक तरीके से रोड़े अटक जाते हैं कार्य क्षेत्र में जो है, ऐसी स्थिति व्यक्ति के साथ बनती है। और राहु भी देखिए यहाँ पर जो है शत्रुहंता का तो कार्य करेंगे जो है व्यक्ति के जीवन में जो है, और जो है शनिदेव जो है शनिदेव की जो है क्योंकि सातवीं दृष्टि व्यक्ति के व्यक्तित्व पर है तो कार्य में विलंब और इस तरीके की स्थिति व्यक्ति के जीवन में करते हैं तो थोड़ा सा व्यक्ति के जीवन में इस तरीके की स्थिति आ जाती है, वर्क थोड़ा डिले हो जाता है जो है, ऐसी स्थिति बनती है। लेकिन मिलेगा जो है व्यक्ति को सब कुछ जो है जैसा व्यक्ति चाहता है वो मिलेगा, थोड़ा समय आने पर। अब हम बात करते हैं देखिए अगर शशयोग की बात तो हमने करी है तो शशयोग तो यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाता है, खत्म हो जाता है, भंग हो जाता है। विष दोष की बात हमने कर ही चुके हैं। और देखिए कुंडली में अगर हम बात करें महादशा की बात करते हैं तो महादशा में अगर हम बात करें तो अभी इस समय राहु की महादशा चल रही है जो कि एक मार्च दो हज़ार नौ से और एक मार्च दो हज़ार सत्ताईस तक की है। ये महादशा इतने समय तक की है, अठारह वर्ष की राहु की महादशा होती है। अब इसमें भी जो अब इस समय जो कार्य मतलब जो इसमें महादशा में जो काल चल रहा है, अंतर्दशा चल रही है, राहु की महादशा में शुक्र की अंतर्दशा चल रही है सत्रह सितंबर दो हज़ार बीस से सत्रह सितंबर दो हज़ार तेईस तक की महादशा है। अब राहु जो है बहुत अधिक इसमें जो है, क्योंकि चंद्र का लगन है और चंद्र के साथ तो वैसे भी उनकी जो है शत्रुता ही रखते हैं, तो यहाँ पर बहुत अच्छे प्रभाव तो नहीं कहेंगे, लेकिन अब जैसे राहु की महादशा में जो शुक्र का अंतर होगा, राहु की महादशा में जो शुक्र का अंतर होगा वो यहाँ पर जो है अच्छा आ, मतलब जो है एक तरीके से जो है शुक्र के कारण जो, क्योंकि शुक्र और राहु का एक आकर्षण योग भी बनता है, तो राहु की महादशा में जो शुक्र का अंतर होगा, अगर हम बात करें विवाह से संबंधित बातों की बात करें तो वैवाहिक जीवन के लिए हमने बताया बीस नवंबर दो हज़ार बीस से नवंबर दो हज़ार इक्कीस, ये जो टाइम अब चल चुका है, इस टाइम पीरियड में विवाह होने की पूर्ण रूप से संभावना है। अगर अब नहीं होता तो फिर जो है, क्योंकि जब गुरु यहाँ पर आएंगे तो तब होगा, और ये यहाँ पर आने में जो है टाइम लग जाएगा, जो है तीन से चार साल लग जाएंगे। तो यहाँ पर जो है अभी होने के जो, जो ये समय दो हज़ार बीस के नवंबर से दो हज़ार इक्कीस के नवंबर तक का समय, ये श्रेष्ठ है, इसमें होने की पूर्ण रूप से संभावना है। अब आपको एक बात का और ध्यान रखना है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ध्यान रखना है क्योंकि शनि की साढ़े साती आपके जीवन में जो है चल चुकी है छब्बीस जनवरी दो हज़ार सत्रह से उनतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक की, जिसमें हम मानते हैं कि वेरी बैड टाइम जो हम मानते हैं वो ये है कि तेईस जनवरी दो हज़ार बीस से अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार बाईस तक का समय ये आपका जीवन में जो है काफी मानसिक कष्ट देने वाला होगा, क्योंकि इस समय में जो है ये इसका दूसरा पड़ाव है जिसमें चंद्र को जो है शनिदेव पूर्ण रूप से पकड़ लेते हैं और इस समय व्यक्ति के जो है मानसिक जो है चिंता जो है ज्यादा हो जाती है। और साथ साथ क्योंकि ये यहाँ पर अगर बनता है तो यहाँ पर दृष्टि लगन पर भी पड़ती है, तो वो व्यक्ति के जीवन में थोड़ा सा समस्या प्रॉब्लमेटिक तो रहता है, ये वाला टाइम वेरी बैड टाइम मैं मानता हूं। अब उसमें होगा क्या कि ये बैड टाइम तो मानसिक कष्ट देने वाला है। अब इस शनि की साढ़े साती में अगर शादी हो जाती है तो विवाह में आपको जो है ध्यान रखना होगा बिल्कुल कि आप जो है कोई गलत कार्य मतलब मतलब किसी भी तरीके की त्रुटि ना करें, आप विवाह जो है जो कुंडली मिलाना हो वो अच्छी तरह से करें जिससे सही विवाह हो, अगर आपको बाद में परेशानी का सामना मतलब इसके कारण जो है बाद में परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो ये बात आपको बिल्कुल ध्यान, ध्यान में रखनी पड़ेगी कि बिल्कुल भी आपको जो है इसमें त्रुटि नहीं करनी है, आपको जो है विवाह मिलान अच्छी तरह से करना है। और उसके बाद बारह जुलाई दो हज़ार से एक सत्ताईस अगस्त दो हज़ार सत्ताईस ये आगे का टाइम है जिस समय शनिदेव जो है आपकी कुंडली में जो है कर्क राशि में आ जाएंगे और चंद्रमा पर सीधी दृष्टि डालेंगे। तो ये समय भी एक तरीके से जो है टेंशन टाइम रहेगा, क्योंकि शनिदेव जब भी चंद्रमा को पकड़ते हैं वो टाइम काफी प्रॉब्लमेटिक टेंशन टाइम जो है देखा गया है। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको एक बात और बताता हूँ, राहु जो है कुंडली में ट्वेल्थ हाउस से पास हो चुके थे और ये टाइम हुआ था कि मार्च दो हज़ार उन्नीस से सितंबर दो हज़ार बीस का टाइम ये बीत चुका है। ये टाइम जो है क्योंकि राहु ट्वेल्थ हाउस से पास थे तो यहाँ पर हम कह सकते हैं ये टाइम जो है किसी भी तरीके का व्यक्ति को इलीगल वर्क नहीं करना चाहिए, कोई बड़ा खर्च आ सकता है, व्यक्ति के साथ जीवन में धोखा हुआ होगा, हो सकता होगा, इस तरीके की स्थिति व्यक्ति के साथ बनी होगी। और ये राहु ट्वेल्थ हाउस में जो है व्यक्ति को जो है कहीं ना कहीं किसी ना किसी जो है उसमें फंसा देते हैं, मतलब किसी ना किसी चीज़ में फंसा देते हैं, ऐसा कार्य व्यक्ति के साथ करते हैं, ये व्यक्ति को प्रॉब्लम में डालते हैं। राहु ट्वेल्थ हाउस से पास हुआ था, तो ऐसे समय में हम कहते हैं किसी भी तरीके का जो है कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट ना करिए कि व्यक्ति के साथ धोखा वगैरह इस तरीके की चीज हो जाती है। तो ये टाइम प्रॉब्लमेटिक टाइम रहा होगा आपका जो है मार्च दो हज़ार उन्नीस से सितंबर दो हज़ार बीस तक का समय जो है। आप देखिए मेजर, क्योंकि इनका गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड भी क्वेश्चन है, तो ये वाला जो टाइम रहेगा देखिए मानसिक कष्ट का तो रहेगा, साथ साथ जो है गुरु की उच्च दृष्टि भी आपके लगन पर पड़ेगी। तो ये जो टाइम रहेगा नवंबर दो हज़ार बीस से लेके दो हज़ार इक्कीस के नवंबर तक का टाइम, ये ज्ञान प्राप्ति के लिए भी अच्छा समय रहेगा, नॉलेज गेन करने के लिए भी अच्छा समय रहेगा और साथ साथ मतलब प्रोग्रेस और प्रोग्रेस से रिलेटेड भी समय अच्छा रहेगा ये समय जो है। और विवाह के लिए भी मैंने बताया ये समय अच्छा रहेगा। तो आप अगर जो तैयारी कर रहे हैं उसमें भी आपको लाभ मिलने की इसमें ज़्यादा चांसेस है। लेकिन जो मेजर पॉजिटिव चेंज मुझे दिखाई दे रहा है, major positive change in profession में जो है आपके कर्म स्थान में जो बड़ा बदलाव जो दिखाई दे रहा है वो उनतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस से उनतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस से दो जून दो हज़ार सत्ताईस तक का समय रहेगा। इस समय में मेजर पॉजिटिव चेंज आपकी लाइफ में होने वाला है, ये ऐसा जो है इसमें कुंडली में दिखाई दे रहा है। उसके साथ मैं आपको एक बात और बताऊंगा, अभी तक राहु की महादशा चल रही है, उसके बाद ये जो टाइम पीरियड रहेगा एक मार्च दो हज़ार सत्ताईस से एक मार्च दो हज़ार तिरालीस तक का समय रहेगा, ये आपकी गुरु की महादशा चालू हो जाएगी। और गुरु इस कुंडली में जो है आपकी कुंडली में यहाँ पे जो है ये आपके षष्ठम भाव और भाग्य के स्वामी है, तो इस समय में इनका फल मिलेगा जो है। तो यहाँ पर जब भाग्य की मादा भाग्येश की महादशा चलती है तो यहाँ पर जो है अगर गुरु अस्त हैं तो थोड़ा प्रभाव कम मिलेगा, लेकिन अगर आप उसके प्रभाव को बढ़ा देते हैं, आप जो है किसी ने मतलब पूजा पाठ वगैरह जो है या फिर आपने जो है रतन के माध्यम से उसके प्रभाव को बढ़ा देते हैं, तो यहाँ पर श्रेष्ठ प्रभाव मिल जाएगा आपको गुरु का जो है। तो कुल मिलाकर जो है ये जो टाइम पीरियड जो है बताइए अच्छे हैं, और ये जो अब टाइम पीरियड चल रहा है ये विवाह point of view, marriage point of view से भी अच्छा है, प्रोग्रेस पॉइंट ऑफ व्यू से, नॉलेज गेन करने के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये टाइम पीरियड जो है अच्छा टाइम पीरियड है। और लेकिन इस समय में मानसिक कष्ट का सामना जो है आपको करना पड़ेगा, क्योंकि ये टाइम जो है इस समय शनिदेव जो है आपके जो है यहाँ पर विराजमान है और चंद्र को पकड़े हुए हैं, तो यहाँ पर आपका थोड़ा कहीं ना कहीं कष्ट उठाना पड़ेगा। तो ये सब बातें हैं। तो थोड़ा यही मेन पॉइंट यही है कि विवाह जब करें तो उसको ध्यान से करें, केयरफुल होकर करें, नहीं तो समस्या का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि दाम्पत्य भाव का स्वामी षष्ठम भाव में है, तो अक्सर ये ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति को जीवन में फिर सामना करना पड़ सकता है। इसके लिए आप एक बात और ध्यान रखें कि जो सामने वाला बंदा है, अपोजिट बंदा है, मतलब जिसके जो है वर जो है उसकी कुंडली में जो है अगर इस भाव पर कहीं ना कहीं से अगर योग कारक गुरु की दृष्टि पड़ जाए तो व्यक्ति को जो है काफी सारी समस्याओं से निजात मिल जाता है, व्यक्ति का दाम्पत्य बना रहता है, किसी भी तरीके की समस्या उसमें नहीं बनती है। तो आशा करता हूं मैंने इस कुंडली में जिनके जो है दोनों प्रश्नों का उत्तर दिया है, और इसमें कोई भी अगर डाउट हो आप कमेंट सेक्शन पूछ सकते हैं कोई पार्ट, और जो दर्शक इस को देख रहे हैं वो भी अपना तर्क इस कुंडली में जो है कमेंट सेक्शन में जो है दे सकते हैं कि कौन कुछ और बात ऐड करना चाहते हैं, कुछ और इनके जीवन से संबंधित बातें बताना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर जितने भी दर्शक देखते हैं वो सब ज्योतिष प्रेमी होते हैं, उनको भी ये सब बातें अच्छी तरह से आती हैं। तो आप भी कमेंट सेक्शन में जो है जरूर रिप्लाई करें, इनको बताइए क्या बात आप इसमें जो है और ऐड करना चाहते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय माता दी।